लोजी सबेशन चटनी आलू मटर असलाम अलाइकॉम प्यारे दोस्तों कैसे हैं आप ना ठीक हो अला ताला से उमिर करता हूं आप भी सब खेर खरियर से होंगे मैं हमेशे आप सब के लिए वीडियो के शुरू में यही दुआ करता हूं जा रहें खुछ रहें अबाद रहें और कोई दुख दर्दाब तक ना पहुंचे आला ताला आप सब को अपनी हथ सोमान में रहें तो कैसे हैं आप जरना चाल रहा है पानी का वर साथ में मकाई का खेत लहलाता हुआ तकरीबन बारा बज़े का टाइम है और खुबसुरत धोप निकली हुई है हर तरफ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लिया करें लाइक भी किया करें और वीडियो जासे आज शेयर किया करें तो आज आज की दुपहर को शांदार बनाने जा रहे हैं दिल्चस्प चीज बनाएंगी आज इन्शालला जो आपको मुद्तों याद रहेगी तो बहुत बेगम जबतों समान लेकर पहुंचे ही हैं असलाम अलेकों मीद करती हूं आप लोग सब करतारिया से होंगे आनम प्लाना भी ठीक है ये हमारे पास मेथी है देसी मेथी हरा धन्या और खीरा भी है सब्समरच भी है और बहुत से समान तो अंदर पड़े हुए है तो आज ब जाब करके आजयें बिगर दवा नोजी हमारे पास ये उबले हुए अलू और एक पाउ दही लेसं भी है अद्रक भी है मटर भी हैं बहुत मेंगी हैं वैसे तो 600 प्य किलो और गाजर भी है हमारे पास खीरा भी है हरी मिर्च भी है और अरा धन्या भी है सबस मेती भी है तो आज बना रहे हैं सपेशल दो किसम की चटनी और प्योर बिले स्टाइट चटनी इंशालला आप देखेंगे के आलू की चटनी आपने ऐसी कभी नहीं खाई होगी और ये चटनी मेरी दादी हमा बनाया करती थी जब आज से चालिस तीस चालिस साल तरे तो मुझे थोड़ा उसका याद था तो इसलिए आज मैंने कोशिश की और समान भी मिल गया हम बना रहे हैं इसमें हमने तकर एक पाव मेती लिए जिससे सौ किराम मेती हमारे पास पता निकल कर आजाएगा तो हम बनाएगे दो किसम की चट्निया थोड़ी देर में आपको नदर आएगी कि कौन-कौन सी वरेटेज की चट्निया बना रहे हैं और तो राजबा जो खाने में मज़ाएगा तो पहर का खाना तो राजबाब होने वाला है साथ के बहुत तो हम तनो बेतावी से देख रहे हैं तो इसमें क्या क्या चीज कितने टेम पर एड़ करेंगे तो थोड़ी देर में वो भी आपको नदर आएगा यह डालें इसमें सबसे पहले मेथी को बारिक करने ना है तकरीमन यह हमारे पास आध पाउ मेथी है दो हरी मेथ सावित दोड़ को जाए यह इसमें डालेंगे यह जब तक थोड़ा बरीव हो जाएं यह डो हरी मेरे चिसमें डाल जाएंगे तो आप रोग मटा करेंगे यह आपके पास उबले हुए आलू एक पाउ तकरीबन मैं इसमें थोड़े से मटा निकालूंगा जितने भी हम डालेंगे कुछ दान ही डालेंगे जैके के लिए तुम्ली हल्प करो साथ के बड़ेप आगे आजाओ भूख लगी होई है तो सब्सक्राइब दो किसम की चतनी बना कराई खाना खाएंगे तो पहर का तुम्तुरी नोटी वैसेंटी हमारे पास बालू देखा में अच्छा ग्लाना बहुत मेंगा चे शर्वेटी लाइं शाके इसका एक दाना दासरू पेकर ये एक दाना दासरू रूख भी तक्रिबन पचास ग्राम मट्र निकले हुए मैंने निकाले हैं, तो ये भी इसमें डाल देंगे, अराम से बरीकर वोड़ना जाएंगे ये छोटा साथ तुकड़ा एक अध्रत का लेंगे और इसको साफ कर लेना है ये उसमें रखें, प्रेट लें किदर रखें मेरे साथ इसको भी इतना साथ, शोटे-शोटे टुकड़ा करते जाल देना है और लेना है जी लेसन, और ये कितना लेना है तकवी बन, ये दो पड़े दाने अच्छा ये जो लेसन है, लेसन के दो दाने छिल देने हैं वाइट कलर दी और इंट को भी बरी टुकड़े करके डाल देना है ये बहुत पावर्फुल चीज़ है, इन्साली जिद्गी के लिए लेसन्जर, उज़र कानवल, अतिया है इसे हर विज़र में इस्तमाल कर चाहिए सालम ने तो वैसे भी इस्तमाल करते हैं जो हम चिक्ट्नी बनाते हैं उसमें भी इसको इस्तमाल करना चाहिए ये दो दाने हमने डाल दी रेestarव और इसमें खोषभू के लिए तकरीब न थोड़ा सा अग्राताय दालती है साके एक प्रेट लेओं अलका सा नमक डाल देना है असके ज़रूरत जितना आप इस्तमाल करते हैं है है हमारे पास तो बड़ा डपा है जितना भी खाएं खा सकते हैं क्यों बहुत आप दो यह लेसं और अधरक यह लेसं जो इसमें जो जो इसमें इस तो आप आप दो यह डाव दें अगे और और यह तीन चीज़ें अब जो हैं इसका बनाएड़े सलाथ एक गाजर दो खीरा ऐसे समझने के मज़ेदार प्याज मिले है प्याज क्या प्याज प्याज तो जहन में नहीं आया जब हम दुकान से वाफस आया तो रास्ते में यादा है कि प्याज तो हम ढूल गए लोजी सपेशा चट्नी आलू मटर वाली सपेशा चट्नी उबले हुए आलू आली तोड़ी देर में आपको टेस्ट करके बताते हैं दूसरी चट्नी भी बनने वाली है तोड़ी देर में क्योंकि हमारे पास हरी विर्च धनिया और दहिल मौजूद है बस इसमें बना दें वाल यह तो यह तो यह परीकर में तो मैं थोड़ा इन्हें काटें के बाज़ें रखेंगे अच्छा गोल गोल काट में है बेगांगा अच्छा इसमें दूसरी अधी मर्च है ना अपने पास तो लाल मर्च नहीं गांगे तो साथ के उटो यह जो समान बच गया है यह साम को सालन बनाएंगे यह वट्र को जाजाते हो यह भी ले जाएंगे और तुम यह देजिए लैसा मलद रख यह रख्याव जल्दी हो कमरें के अंदर रखना हैं बस काफी है इसको साफ कर दो मुकमल साथ यह अच्छा है सब लोग खाएंगे ना जो अदमी सेब नहीं खा सकता वो गादे रखा रहे एक ही बात है यह भी कुझत का अनबॉल अपिया है तो डालें इसको थोड़ी थोड़ी सी यह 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 चट्मी को थोड़ी सी वो चट्मी डाल के दें बागी बज्चें को भी दें वो भी खाना काएं हम भी खाना काएं यह जोड़ी रोटी के उपार ही डालेंगे जो आलू और मटर वाली चट्मी है काफी है और यह दही वाली चट्मी और हरे धनी वाली चट्मी साथ में आए ये सलाद आपके सामने पड़ा हुआ है जितना मज़ी आप गाजर भी ले सकते हैं खीरा भी ले सकते हैं और हमें डाल दें बागी जो है वो अपनी सिटर को जाके देखिया हैं साथ कि बस काफी ये रिसमिला करके खाओ तें मैं तो काफी अफसे बात का रहा हूं तकरिबन मुझे तो जाद नहीं विच्पन में दादी अम्मा बनाया करते दी और हम काया करते थे बिल्क और वही लेका और वही अच्छा दोनों चट्विया मिलके न ऐसा मज़ा आ रहा है तक दोन से बास सारा दिन खाते रहे अगया प्रूब तो देगम सहबा मैं तो जट से चट्वियें बना ले लेका हूं ऐसी चट्विये मैंने नहीं काई कपी और यह समान रह रहे हैं बहुत मज़ा आया आज की दुपहर तो ऐसे समझ लें के रंगीन हो गई बच्व नभी शोक से काई सब ने पूरी फैमली ने मज़े उड़ाया आज ऐसे समय लें दो किसम की चट्विये थी हमारे पास सम्झ धने वाली और आलू और मट्र वाली आलू भुना हो तकरीबन अगर आपने बनानी है तो दो तीन अदर द्रम्याने साइज के आलू भु अपनी मर्जी की चीज आगे एड़ कर लें अगर ना भी करें तब भी ठीक है नमक हो मरच हो जन्या हो तो इसमें बाद लोग दही भी डालते हैं लेकिन हम नहीं डालते हैं तो सुरज भी सर पर पहुंच चुका है बहुत खुब सुरा दोप निकली हुई है और ये मुसमी बच्चों ने सब उखाड लिये हैं बस जहां उनका हाथ नहीं पहुंचता उपर तो वही बचे हुए है तो मैंने कल एक दाना लिया था बहुत मीठा था अब इसका रस पूरा बन चुका है तो इंशालला आज की दुपहर और आज की वीडियो आपको भी बहुत पसंद आ अलाके जो भी ये निम्ते हैं चाहे वो फूरूट की शकल में हो चाहे सबजी की शकल में हो तो हमारे लिए अनमौल आतिया हैं हमें इस्तमाल करनी चाहिए और ये हमारी सिहत के लिए भी बहुत अच्छी है ये चीज़े तो आज कल दुनिया में पता नहीं क्या मुरगन ग अबाद रहें और कोई दुख तरदाब तक ना पहुंचे आला आप सबको अपनी इस्तमान में रखे आपने से जो भी बिमार हैं अन्हें अन्हें सिहत उतने दुस्तिय अता फर्माए और जो बे उलाद अफराद ने एक उस्यत माद आप दे आपके निश्तेदार आपके सब को अपने समान में रखे जो पर दोड़ेस में मेरे बेहन बाई हैं अगर किसी भी दोख तकलीफ में तो अन्हें दोख तकलीफ दूर करें और मज़दूर भाई पूरी दुन्यों में अलाद आपनी समान में रखे तो मिलते हैं इसलों का यह नई वीडियो के साथ एक तक आपसे इज़ास चाहूंगा, अलाहाफेज